Hello everyone, very good morning all of you. So guys, आज हम लोग ऑस्मोटिक प्रेशर पे जो कंटिन्यू था, जो लास्ट क्वेश्चन हम लोग का बचा था वो क्लियर कर रहे हैं। तो ये आप लोगों का क्वार्टरली एग्जाम में बस इतना ही आने वाला है, ठीक है। इसके बाद जो भी लेक्चर होगा उस पर बेस्ड नहीं रहेगा, तो ऑस्मोटिक प्रेशर तक ही इसमें से क्वेश्चन बनने वाले हैं। सो गाइस, इसमें पहला है isotonics. So what is the meaning of isotonics? Okay, if the we have the taken of the two solution and this those solution are same osmotic pressure, ठीक है, मतलब दोनों जो सॉल्यूशन है उसका ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होगा इस सेम हो। अगर ऐसा कंडीशन होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशंस। ओके, जहाँ पे पाई वन पाई टू के बराबर होते हैं, यानी ऑस्मोटिक प्रेशर दोनों के बराबर रहेंगे। दूसरा होता है गाइस हाइपोटोनिक। हाइपो, हाइपो का मतलब होता है गाइस लेस, मतलब अगर एक सॉल्यूशन का ऑस्मोटिक प्रेशर दूसरे सॉल्यूशन का ऑस्मोटिक प्रेशर से क्या हो, कम हो, तो उसको बोलेंगे लेस ऑस्मोटिक प्रेशर, यानी कि pi one less than pi two. Okay, depend करता है ये। हाइपरटोनिक्स का मतलब होता है गाइस, हाइपर का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, ठीक है, बहुत ज़्यादा, तो ये हो जाएगा मोर ऑस्मोटिक प्रेशर, तो pi one is greater than pi two. तो ऑब्वियसली डिपेंड करेगा ये हाइपोटोनिक, आइसोटोनिक एंड हाइपरटोनिक पे। तो ये टर्म्स याद रखना गाइस, इसके बेस पे ही क्वेश्चन बनता है। जैसे पहला देखो, हम लोग ने एक क्वेश्चन सॉल्व किया है, ठीक है। जो पहला क्वेश्चन है देखो, आ five percent weight by volume cane sugar solution is isotonic. क्या बोला guys? Isotonics with zero point eight seven seven percent urea solution. If molar mass of cane sugar is three forty two, calculate molar mass of urea. हालांकि हमको यूरिया का मोलर मास पता होता है, बट इसके इस टर्म के अकॉर्डिंग हमको उसका मोलर मास निकालना है गाइस। ओके, तो यहाँ पे देखो आपको जो जो गिवन है वो देखो। फाइव परसेंट क्या दिया है गाइस, कैन शुगर दिया है, तो फाइव परसेंट का बेसिकली पता है, वेट बाय वॉल्यूम है तो five gram in cane sugar in hundred M L solution हो जाएगा। Okay, hundred M L solution मिल गया, फाइव ग्राम आपको कैन शुगर मिल गया given mass. Okay, and isotonics है, मतलब दो तो डिपेंड करेगा ही। And zero point eight seven seven urea दिया है, परसेंटेज में है, सेम वैसे ही निकालेंगे, zero point eight seven seven gram in hundred M L solution. Okay, दो चीज़ मिल गया गाइस हमको। हमको यहाँ भी ये भी पता है कि कैन शुगर का मोलर मास क्या है, थ्री फोर्टी टू है। ओके, डिपेंड हमको किसका मोलर मास निकालना है गाइस, हमको यूरिया का मोलर मास निकालना है, मतलब N N H two C O N H two का निकालना है। ओके, अब देखो यहाँ पे आइसोटोनिक सॉल्यूशन के लिए हम लोग डिपेंड करते हैं क्योंकि ये आइसोटोनिक सॉल्यूशन है। सो गाइस हम लोग क्या करेंगे, pi one equal to pi two करेंगे। फॉर्मूला होता है पाई वन का M one R T one equal to M one R T two, ठीक है। यहाँ पे आर जो होगा कांस्टेंट बिल्कुल समान होगा, टेम्परेचर गाइस इनका बिल्कुल समान होता है, तो इक्वल इक्वल पोर्शन काट देते हैं, डायरेक्ट आपका क्वेश्चन बन जाएगा M one equal to M two. ये जो होता है आपका आइसोटोनिक के लिए बेसिकली मेन फार्मूला है। अब इसके अकॉर्डिंग देखोगे गाइस तो एम वन जो होता है क्या होता है गाइस, मोलैरिटी, मोलैरिटी क्या होता है, number of mole of Number of mole of solute divided by volume in solution, volume in litre देंगे। Okay, number of mole, number of mole दोनों का अगर वॉल्यूम की बात करें गाइस तो दोनों का वॉल्यूम देखो यहाँ पे क्या होता है, hundred M L, hundred M L, तो दोनों को मैं यहीं पे काट देता हूँ। ओके, बचा क्या, N one divided by N two, given mass divided by molar mass. Given mass कितना है गाइस, पहला जो है पाई वो है हमारा कैन शुगर, कैन शुगर का जो मास दिया है वो है फाइव ग्राम, तो गिवन मास हो गया गाइस इसका five gram. Molar mass already आपके क्वेश्चन में गिवन है, थ्री फोर्टी टू डिवाइड कर देंगे equal to zero point eight seven seven given mass किसका है गाइस, ये यूरिया का है। मोलार मास हमको फाइंड आउट करना है, इसे एज्यूम किया एक्स। ओके, अब जब इसको आप चेंज करोगे गाइस तो एक्स को आप इस जरूरी एक्स को यहीं पे होल्ड करो और इस पॉइंट को इस साइड ले आओ, तो ये जो होगा ये हो जाएगा आपका एक्स। ओके, तो ये हो जाएगा आपका, ये पॉइंट इधर जाएगा तो इधर जो ऊपर था वो इधर जाके क्या हो जाएगा गाइस, डिवीजन में आ जाएगा और एक्स वन बाई एक्स हो जाएगा। अब एक्स पोजीशन चेंज कर दो इनका, तो चेंज करोगे तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा three forty two into zero point eight seven seven divided by five. Okay, अब जब इसको सॉल्व करोगे गाइस तो इसका अप्रॉक्सीमेटली fifty nine point eight nine nine ऐसा कुछ आने वाला, मतलब अप्रॉक्स कितना आ जाएगा सिक्सटी ग्राम पर मोल, और यही उसका क्या होगा गाइस मेन सॉल्यूशन। आपका जो क्वेश्चन आने वाला न्यूमेरिकल वो भी कुछ ऐसे ही आने वाला है गाइस, ऐसा नहीं है कि आप डायरेक्टली कहीं भी टिक कर दोगे ना, अगर टिक करोगे तो मेरी गलती नहीं होगी भाई, आपका माइनस मार्किंग स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि माइनस मार्किंग के अकॉर्डिंग सेट हुआ है। तो जो क्वेश्चन का आंसर पता है उसको ही टिक करने वाले। ओके, और ये बिल्कुल सिंपल मेथड है, आप आपको जरूरी इसके लिए वन हाफ जरूरी वन मिनट का टाइम तो ईजिली मिलेगा, तो आपको ईजिली पता होना चाहिए ये सारे रूल्स, ठीक है। कुछ शॉर्ट में रहेंगे, कुछ टर्म्स पे रहेंगे क्वेश्चन आपके, और कुछ जो रहेगा वो न्यूमेरिकल्स रहेंगे। ओके, सेकेंड जो है गाइस वो है हमारा ओके रिवर्स ऑस्मोटिक, जिसको हम बोलते हैं R.O, ठीक है। R.O आजकल हर घर में यूज़ होता है गाइस, जो वाटर फिल्ट्रेशन के लिए यूज़ करते हैं। ये R.O का कैसे मैकेनिज्म चलता है, ये क्या है, इसका बेसिक प्रिंसिपल क्या है, वो देखते हैं गाइस। हालांकि ये जो होता है नॉन स्पॉन्टियस होता है। नॉन स्पॉन्टियस का मतलब है क्या कि ये खुद से नहीं चलता, इसको मशीनरी चलाया जाता है, ठीक है, इलेक्ट्रिक पावर से चलाते हैं R.O को। अब इसका मेन मेथड देखो गाइस, R.O में क्या होता है, एक साइड हम लोग सॉल्यूशन रखते हैं गाइस, दूसरा साइड जो है सॉल्वेंट प्योर रखता है। हमको पता है कि ऑस्मोटिक कैसा होता है। ऑस्मोसिस में क्या होता है गाइस, जो सॉल्वेंट होता है ना वो सॉल्वेंट सॉल्यूशन पे जाता है। हालांकि यहाँ पे एस एम पी लगा है, मतलब आपका सेमी परमेबल मेम्ब्रेन लगा है, ठीक है। तो सेमी परमेबल जो मेम्ब्रेन होता है गाइस, ये क्या करता है, एस पी एम होगा, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। यहाँ पे मिस्टेक हो गया, ओके एस पी एम। तो एस पी एम के अकॉर्डिंग क्या हो रहा है गाइस, ये डिपेंड करेगा। अब देखो यहाँ से सॉल्वेंट क्या हो, यहाँ तक जो होल होता है बहुत छोटा होता है, इससे जो सॉल्यूट में जो क्या लगा है गाइस, बेसिकली सॉल्यूट होता है, सॉल्यूशन के अंदर सॉल्यूट, वो तो इसमें क्रॉस नहीं कर पाता, लेकिन सॉल्वेंट जो होते हैं, जो वाटर लाइक होता है, वो इजीली इसको क्रॉस कर जाता है। अब प्रेशराइज करोगे तो यहाँ पे तो सॉल्यूट है नहीं, मतलब प्रेशर इसका कॉन्सेंट्रेशन इसका क्या है, हाई। अब प्रेशर की वजह से क्या होता है, यहाँ पे देखो यहाँ पे प्रेशर हम लोग पुट कर रहे हैं, एटीएम प्रेशर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ऊपर से क्या है इसमें ऑस्मोटिक प्रेशर भी है। तो ये जो पिस्टल है ये दो प्रेशर प्रोवाइड कर रहा है और ये सिर्फ एटमॉस्फेरिक प्रेशर प्रोवाइड कर रहा है। तो जब इसके वजह से प्रेशर होता है तो गाइस इसमें से सॉल्वेंट कहाँ चले जा, कहाँ जाता है, सॉल्यूशन में। ओके, मतलब पहला रो हो गया ऑस्मोटिक का कि पहला सॉल्यूशन जो है गाइस यहाँ से यहाँ जा रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं गाइस, इसको बोलते हैं osmosis. Osmosis but but guys but अगर इसके प्रेशर को आप कुछ ज़्यादा ही लगा दोगे, अगर इसका प्रेशर ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है, जो है वो बहुत ज़्यादा लग जाए तो क्या होता है, ये रिवर्स हो जाता है। अब यहाँ का जो सॉल्वेंट होता है, ऑब्वियसली सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन में सॉल्यूट और सॉल्वेंट होगा, तो अब यहाँ का जो सॉल्यूट है, ठीक है, वो रुक जाएगा और सॉल्वेंट, यहाँ का सॉल्वेंट कहाँ चला जाएगा, सॉल्वेंट प्योर में। अब जब ये ओके गाइस, जब यहाँ का सॉल्वेंट, यहाँ का सॉल्वेंट जब चेंज होगा गाइस और प्योर सॉल्वेंट में जाएगा तो इसको बोलते हैं ऑस्मोटिक आपका R.O, ठीक है, R.O, याद रखना गाइस, रिवर्स ऑस्मोटिक, रिवर्स हो रहा है क्योंकि यहाँ पे प्रेशर क्या हो गया, बहुत ज़्यादा। ये प्रेशर ज़्यादा करने के लिए ही यहाँ पे कुछ मशीनरी फिल्टर लगाए जाते हैं गाइस, जिससे जब प्रेशर हाई होता है तो क्या होता है, जो सॉल्यूशन जो दिए हम लोग, जैसे कि कोई भी चीज़ है तो उससे ये फिल्टर हो जाए। जैसे सी वाटर है, सी वाटर, तो सी वाटर से जरूरी आजकल होता है बहुत सारे कंट्रीज़ में सी वाटर से फ्रेश वाटर बनाया जाता है, ठीक है। तो अब देखो इस कंडीशन के अकॉर्डिंग ये टर्म्स है जो आप पढ़ोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। जो सी वाटर से हम लोग चेंज करते हैं उसको डिसैलिनेशन बोलते हैं। इसमें सी वाटर को सॉल्यूशन है, सी वाटर में क्या होता है इस वाटर होता है, सॉल्ट होता है। जब उसमें ऑस्मोटिक प्रेशर लगता है तो रिवर्स ऑस्मोटिक होता है और यहाँ से सॉल्ट को रोक देता है क्योंकि यहाँ पे सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है और सिर्फ उसमें से वाटर जो होता है वो प्योर सॉल्वेंट में चला जाता है और वाटर जो होता है फ्रेश वाटर के फॉर्म में निकलता है। ओके, तो ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन आपको याद रखने का।